अपने गर्लफ्रेंड के याद को कैसे भुलाए, इसके बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ। टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है, मगर वो हमारा हमारे पेशेंट से रिलेटेड है, इसलिए वो अभी वो भी मैं बात कर रहा हूँ उसकी, वो ये टॉपिक की बात कर रहा हूँ। तो आइए, स्वागत है आपका। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ। एक लड़का मेरे पास में बाईस साल का आ गया, बोल रहा था कि पिछले पंद्रह बीस दिन से बहुत दुखी है, बहुत उदास है, बहुत डिस्टर्ब है। उसको बार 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 वो लड़की की याद आ रही है कि जो लड़की के साथ में वो कम से कम पिछले एक साल से डेटिंग कर रहा था, घूम रहा था, फिर रहा था, उसके प्रति उसका प्यार था, और उसको अचानक दिखा कि पंद्रह दिन से अभी फ़ोन ही नहीं ले रही हो। जब फ़ोन नहीं ले रही है, फ़ोन उठा नहीं रही है, व्हाट्सएप नहीं कर रही है, कुछ नहीं कर रही है, तो उसने और फिर क्या होता है कि जैसा मालूम पड़ता है कि अरे क्या हुआ, जब फ़ोन नहीं उठाते नहीं है तो क्या हो गया, क्या प्रॉब्लम है, मालूम पड़ा कि और किसके साथ में वो लग गई। फिर लुकिंग बैक जब वो पीछे पीछे देखने लगा तो मालूम पड़ा कि अरे ये तो बहुत दिन से चल उसका चक्कर चल रहा था, मैं देखा ही नहीं बराबर। जब वो गौर से पीछे देखने लगा पास में तो उसको मालूम पड़ा कि कुछ कुछ क्षण ऐसे थे कुछ कि वो उसका वो लोगों का नाम ले रही थी और कोई कभी इसके फ़ोन काफ़ी एंगेज आ रहे थे, उसके ऊपर कोई चैटिंग भी अलग अलग उसने देखे हुए थे, तो उसको लगा कि अरे कुछ तो भी गड़बड़ चल ही रहा था, मैंने वो देखा नहीं। तभी उसको बहुत depression आ गया। अभी करना क्या है, बोलता बोलते मैं तो suicide कर लूँ, खुदकुशी कर लूँ, मेरे, मेरे को तो रहा नहीं जाता है। बार बार वही विचार आते, वही खाने के समय वही विचार, सोता है तो वो विचार आ रहे, पढ़ाई करने के समय पढ़ाई नहीं हो रही है, बार बार वो लड़की के विचार आ रहे कि अभी वो कहाँ घूम रहे होंगे, किसके साथ में होंगे, कौन से लड़के के साथ में होंगे, मेरे साथ में क्यों नहीं है, मेरे साथ में नहीं तो चलता है मगर और किसके साथ में नहीं जाना चाहिए। मतलब ऐसे उसको इतने विचार आ रहे कि उसको ऐसा लगता है कि अभी ये वो बोल रहा कि सिर काट डालो, अभी ऐसा लग रहा है, इतने इतना इतना टेरिफिक दर्द हो रहा है उसको विचारों से। उसको मैंने बोला कि ठीक है, अभी क्या कर सकते हैं। उसको काउंसलिंग के लिए मैंने सेशंस दिए कुछ साइकोथेरेपी। अभी क्या कर सकते हैं, पहले ये देख लो कि हुआ क्या। पहले हुआ ये कि आप वो लड़की के साथ में एक साल तक चल रहे थे, आपका मिलना जुलना चल रहा था, तो वो लड़की के साथ के एक्सपीरियंस जो है एक्सपीरियंस जो है वह एक मेमोरी के रूप में आपके दिमाग में बैठे हुए, और वो मेमोरी जो है वो केमिकल चेंजेस के साथ में जुड़ी हुई है। मतलब होता क्या है कि वो लड़की के साथ में अपोजिट सेक्स का अट्रैक्शन है, उसके साथ में आप जा रहे, घूम रहे, फिर रहे, तो आपके brain में काफ़ी सारा डोपामिन, सेरोटोनिन सिक्रेशन हो रहा है, जो एक्साइटेटरी हार्मोन्स है।
उसमें उसको मज़ा आ रहा है, एक्साइटेशन हो रहा है, किक बैठ रही है उसको। अभी क्या हुआ कि अभी वो अचानक चले गए, अभी किक बैठना बंद हो गया और उल्टा वो थॉट जो आ रहे हैं वो थॉट से अभी डोपामिन सेरोटोनिन सिक्रेशन कम होना चालू हो गया, मतलब बढ़ना तो छोड़ो तो अभी कम हो गया। और उसके वजह से वो जो मेमोरी बैग है वो मेमोरी बैग से बार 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 थॉट आ रहे, वो थॉट जब आ रहे हैं कि वो अभी अपने साथ में नहीं है, उसका जो एक्सपीरियंस है कि अपने साथ में नहीं है, वो एक्सपीरियंस से डोपामिन सेरोटोनिन सिक्रेशन और कम हो रहे, इसको तकलीफ हो रही है, बहुत रेस्टलेसनेस, घबराहट, बेचैनी हो रही है। अब करना क्या? मैंने उसको बोला कि अभी आपको रैशनल थिंकिंग करना पड़ेगा। तुम तो सोच रहे थे कि इसके साथ में मैं शादी करूंगा, मन में सोच रहे थे, अभी उसको प्रपोज नहीं किया, उसको और कोई लड़का दिख गया, हो सकता है कि आपसे अच्छा होगा, हो सकता है कि उसने और कुछ देखा होगा उसमें, हो सकता है कि कुछ तो भी और ज़्यादा उसको वहाँ मिला होगा, उसका तो कोई प्यार नहीं था। अच्छा हो गया कि वो निकल गई आज, कल तुम शादी करते थे और बाद में कुछ लफड़ा होता था तो कितना प्रॉब्लम है, बहुत ही अच्छा है कि वो निकल गई, क्या प्रॉब्लम है? बोले अभी मैं अभी मैं क्या करूँ, मुझे तो एक एक दिन एक एक पल तकलीफ हो रही है, इतना बार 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 विचार आ रहा है कि करूँ क्या मैं। मतलब अभी कुछ नहीं, अभी सेल्फ hypnosis मैंने उसको सेशंस दी, सेल्फ hypnosis करो, meditation करो और ये देखो कि भाई जो हो गया वो अच्छे के लिए होता है, जो हो गया वो अच्छा हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप, मैंने उसको बताया कि आप अच्छे अच्छे motivational वीडियो देखो, अच्छे अच्छे गाने सुनो जो एक्साइटमेंट लाएंगे, ऐसे गाने सुनो, और हो सकता है कि आपको अच्छा लगता है तो और कोई नई फ्रेंडशिप करो ताकि वहाँ से आपको अच्छा लगेगा। क्योंकि अभी आजकल तो ऐसा है ना कि गर्लफ्रेंड नहीं है या बॉयफ्रेंड नहीं है तो ऐसा माना जाता है कि अरे बहुत ही पिछाड़ू आदमी है, मतलब बहुत ही रिटार्डेड है, ये कोई मॉडर्न नहीं है। मॉडर्न कौन लड़के लड़कियां हैं जिनको गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है। मतलब देखो आपको ऐसा लगता है तो नई relationship आप तैयार कर सकते हो, अच्छा लगता है, ऐसा कोई नहीं है उसका उतारा नहीं है। तो जब सेशंस हुए तो सेशंस में उसको काफ़ी उसको दिखने लगा कि एक्चुअली उसको जो सता रहा है वो उसके जो विचार है कि मैं कैसा हूँ, मैं गया बीता हूँ क्या, मुझे उसने क्यों ठोकर दिया, मुझे उसने कोई ठोक दिया, वो मेरे से कहाँ से मतलब क्यों चली गई और किसके साथ में वो क्यों गई, मैं कमज़ोर हूँ क्या, मतलब उसको उसने जो कहानी उसके साथ में बनाई थी और अपने आप को जो कोस रहा था उससे उसको और ज़्यादा दुख हो रहा था। मतलब तेरे में कुछ कम नहीं है, जो है वो हुआ, जो हुआ वो ये हुआ, वो निकल गई, बस इतना ही है, तुम्हारे में कुछ भी नहीं है। अब तुम देखो कि अभी क्या कर सकते हो, जो हो गया वो अच्छे के लिए हो गया, यहाँ से समझ के आप यदि काम करते हो तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। डोपामिन सेरोटोनिन सिक्रेशन ज़्यादा होने के लिए जो भी कर सकते हैं तो आप उसके लिए माइंडफुलनेस जो मैंने अलग वीडियो में कहा है वो उसको बताया, माइंडफुलनेस की एक्सरसाइज क्या होती है, सेल्फ hypnosis क्या होता है। फिर उसको कोई मेडिसिन भी दिया कि जिसकी वजह से उसको शांति की नींद आ जाएंगी, कम से कम नींद आ गई तो उसको अच्छा लगता है ना, फिर कि नींद नहीं आ रही थी उसको पंद्रह दिन से बराबर, तो वहाँ से उसको धीरे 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 अच्छा होने लगा। एक दिन वो आके बोला thank you very much doctor साहब, आपने मुझे बचा बचा दिया, अदरवाइज मैं खुदकुशी करता था। तो ऐसे काफ़ी सारे किस्से होंगे जो आपको पता है। ये लोगों को, ज़्यादातर यंग लोगों को ये वीडियो फैला दो, उनको शेयर करो, ताकि उनको ऐसी कोई उनके जीवन में घटना होती है वहाँ से वो बच सकेंगे, एक life आप बचा देंगे। वीडियो शेयर करने के लिए पहले से मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, बेल आइकॉन आता है उसके ऊपर क्लिक करो ताकि नोटिफिकेशन जल्दी आपको आ जाएगी, पहले आ जाएगी। Thank you very much for watching.